मैं एक भगवान के अपमान का वीडियो दिखा रहा हूं। मध्य प्रदेश के रीवा में BJP ने एक दफ्तर बनाया, सामने मंदिर आ गया, कोई नहीं बोलेगा इसके खिलाफ। क्यों? क्योंकि ये BJP का दफ्तर है।
कई बार ऐसा हुआ है कि कमेंट करने वाले के सामने जाकर मैं खड़ा हो गया हूँ और उसकी बोलती बंद हो गई है, उसके मुंह से ना आवाज ही निकली। तो कमेंट करना बहुत आसान होता है, कोई कुछ भी टाइप कर देता है और इसको हमें दिल पे नहीं लेना चाहिए। हम अपना जो कर रहे हैं हमें करते रहना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल करता है। जब आप उस लेवल पर पहुंचने के बाद भी है ना बाबा साहब का नाम लेते हो ना, तो लोगों को लगता है कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट सामने वाले ने किया है, और वो उसके बाद भी बाबा साहब।
नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. मेरे साथ खास मेहमान हैं, आप सब जानते हैं, पूरी दुनिया में इनको लोग जानते हैं, तथागत लाइव के नाम से शानदार ब्लॉग बनाते हैं। और अंजुल आज हमारे साथ हैं और हम लोग बातचीत भी करेंगे। लेकिन पहले कुछ बड़ी खबरें मैं बता दूं। जिसका डर था वही हुआ। जैसे किसानों को टरका दिया गया था, टरका देने का मतलब होता है कि आंदोलन खत्म, लेकिन उनकी मांग नहीं मानी जाएगी। वही काम अब जो है वो हुआ है। आपको बता दें कि इन लोगों के साथ जो खिलाड़ी थे, तीन रेसलर जो थे, उनके साथ हुआ है। आज तीन पहलवानों ने ट्वीट किया है, ये मैं नहीं कह रहा हूं। अनुराग ठाकुर ने कमेटी बनाने की बात कही थी, बजरंग पुनिया ने ट्वीट किया है, विनिवेश ने ट्वीट किया है। हमें आश्वासन दिया गया था कि ओवरसाइट कमेटी के गठन से पहले हमसे परामर्श किया जाएगा। बड़े दुख की बात है कि इस कमेटी के गठन से पहले हमसे राय भी नहीं ली गई। तो ये उसके बाद साक्षी मलिक ने ट्वीट किया, हमें आश्वासन दिया गया था कि ओवरसाइट कमेटी के गठन से पहले हमसे परामर्श किया जाएगा। बड़े दुख की बात है कि कमेटी के गठन से पहले। तो ये साक्षी और विनवेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया, तीनों का सेम ट्वीट है। मतलब जो खिलाड़ियों की जो मांग थी उसके लिए जो कमेटी बननी थी उसमें इनसे संपर्क नहीं लिया गया। तो अंदाज शुरुआत इस तरह का है तो आगाज क्या होगा आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब उसके बाद एक और खबर है, BAHUJAN समाज के लिहाज से बहुत जरूरी खबर है जो मैं चाहता हूं कि आपको बताऊं। सोचिए, एक ब्राह्मण ने स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ केस दर्ज कराया है लखनऊ में। इस देश में आरक्षण हो तो कौन जाता है कोर्ट में? ब्राह्मण समाज आरक्षण के खिलाफ। जब भी आप किसी धार्मिक कर्मकांड के खिलाफ बोले तो कौन जाता है? ब्राह्मण समाज। सवाल है कि क्या इससे यह माना जाए कि धर्म के नाम पर जो बिजनेस हो रहा है। दिलीप मंडल ने एक अच्छा ट्वीट किया है आज। सोचिए, मुझे रोज सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश, उसके बाद बिहार और यूपी से ब्राह्मण समाज के लोग गाली गलौज कर रहे हैं मेरे साथ, मारपीट की धमकी, गाली गलौज की धमकी। मैं कहता हूं भैया कोर्ट चले जाइए, हम देख लेंगे आपको। वो भी नहीं करते हैं।
क्या इनको अभी भी ये ताकत कहां से मिलती है? इस तरह के गाली गलौज, मारपीट की धमकी, ये ताकत मिलती है क्योंकि इनको लगता है कि चीफ जस्टिस से लेकर चपरासी तक ये लोग बैठे हुए हैं सिस्टम में, कांस्टेबल से लेकर कमिश्नर तक ये लोग बैठे हुए हैं सिस्टम में। ये गफलत में है, इनको नहीं पता है इस देश संविधान से चल रहा है और इस देश में 97% हिंदुओं की आवाज ये नहीं दबा सकते हैं। इनको जवाब तो देना पड़ेगा कि धर्म के नाम पर क्या आप किसी को गाली देंगे, किसी को नीच कहेंगे, और इसका भगवान से कोई लेना देना नहीं है। किताबें तुलसीदास दुबे ने लिखी है, रामचरितमानस जो है वो तुलसीदास दुबे ने लिखी है, भगवान राम ने नहीं लिखा है। इसलिए आप बच नहीं सकते हैं कि भगवान राम ने लिखा है। तो मैं फिर कह रहा हूं, और सोचिए स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ पूरा BAHUJAN समाज खड़ा है। ये तस्वीरें देखिए, ये वीडियो देखा, स्वामी प्रसाद मौर्य ने क्या कहा कि जिस किताब में इस देश के 97% लोगों को, हिंदुओं को शूद्र और अछूत कहा जा रहा है, जिस किताब में इस देश की आधी आबादी महिलाओं का अपमान किया जा रहा है, आप उसको हटाइए। ये भगवान का अपमान कैसे हो गया? मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये सब ज्यादा दिन नहीं चलेगा। मैं एक भगवान के अपमान का वीडियो दिखा रहा हूं। मध्य प्रदेश के रीवा में BJP ने एक दफ्तर बनाया, सामने मंदिर आ गया, उसको ढा दिया गया। ये देखिए, ये मैं नहीं दिखा रहा, ये वीडियो देखिए, बुलडोजर चल रहा है मंदिर पर, मध्य प्रदेश रीवा में। कोई नहीं बोलेगा इसके खिलाफ। क्यों? क्योंकि ये BJP का दफ्तर है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस देश में पहले जो लोग जाति के नाम पर मजा करते थे, जो जिन्होंने जाति बनाई, जो जाति के नाम पर ऊपर थे, जब बाबा साहब का संविधान लागू हुआ, इस देश का संविधान लागू हुआ, अब तो 26 जनवरी है, घर घर में संविधान पहुंचना चाहिए। जैसे तिरंगा पहुंचाया गया, modi जी को शुक्रिया, पैसा भी लीजिए, तिरंगा पहुंचाइए, अच्छी बात है, तिरंगा भारत की शान है, आन बान शान है। घर घर संविधान भी पहुंचाइए modi जी, भले हमसे 50 रुपए एक्स्ट्रा चार्ज कीजिए,
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन 26 जनवरी पर संविधान पहुंचाइए। और आज उत्तर प्रदेश दिवस है। National Dastak के सबसे ज्यादा दर्शक उत्तर प्रदेश के होते हैं।
तो उत्तर प्रदेश दिवस पर उन तमाम उत्तर प्रदेश के लोगों को बहुत बहुत बधाई और सबको बधाई, उनकी जीवन में खुशहाली आए। और उत्तर प्रदेश जहां भगवान बुद्ध ने पहली जो उनका जो परिनिर्वाण हुआ वो उत्तर प्रदेश में हुआ। पहली शिक्षा उन्होंने बनारस में दी, सारनाथ में उनका परिनिर्वाण हुआ। तो मगध और उत्तर प्रदेश का बहुत खास रिश्ता है। और उत्तर प्रदेश में रामस्वरूप वर्मा हुए, सुनीलाल पटेल हुए, राजनीति में भी, और बहुत सारा इतिहास है उत्तर प्रदेश का। कबीर हुए, रविदास महाराज हुए, तो वो बनारस के गलियों के इतिहास है। और आधुनिक भारत के रसायन शास्त्री मान्यवर कांशीराम साहब हुए, भारत की सबसे मजबूत नेता MAYAWAti जी हुई, और कुछ न कुछ फूलन देवी की भी जड़ें जुड़ी हुई हैं उत्तर प्रदेश से, जो दुनिया की सबसे बड़ी आयरन लेडी हैं। तो उत्तर प्रदेश का एक अपना इतिहास है, अपना महत्व है। और उत्तर प्रदेश में चार चार बार दलित मुख्यमंत्री होती हैं, ये भी खास है। तो उत्तर प्रदेश को बधाई हो। और NATIONAL DASTAK को सबसे ज़्यादा चाहने वाले लोग उत्तर प्रदेश से हैं। तो आप सोचिए, मैं हल्के फुल्के मूड में ये सारी बातें कर रहा था, लेकिन सोचिए कि आप कल्पना कीजिए कि कोई गैर सवर्ण सांसद होता BJP का या कोई गैर BJP नेता होता और उस तरह से खिलाड़ी आरोप लगाते तो अब तक क्या होता। वहीं खिलाड़ियों ने जिस तरह से हैरेसमेंट की बात कही थी उनको भी एफआईआर दर्ज कराना चाहिए था। तो ये बड़ी खबर थी जो मैं आपको बता रहा था। और सोचिए कि लगातार लगातार जिस तरह से धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर एक करवाहट उत्पन्न किया जा रहा है, इस देश के ब्राह्मण समाज को ब्राह्मणवाद और ब्राह्मण में अंतर समझना पड़ेगा। हम लोग ब्राह्मणवाद, जातिवाद, मनुवाद के खिलाफ है, किसी जाति के खिलाफ नहीं है। हाँ, ये बात आपको माननी पड़ेगी कि चपरासी से लेकर इस देश में रिप्रेजेंटेशन किनका है, ओवर रिप्रेजेंटेशन। जाति जनगणना से किनको आपत्ति है, आरक्षण पर कौन जेल तुरंत कोर्ट चले जाते हैं। इस देश के 97% हिंदुओं को जो आरक्षण मिलता है उसके खिलाफ कोर्ट जाने वाले ब्राह्मण समाज के लोग हैं। जब भी आप किसी कर्मकांड के खिलाफ बात करें, ये कोर्ट चले, ये मार पीट, दंगा, धमकी देने लगते हैं। तो सवाल तो पूछा जाएगा ना। आज बिहार के राजस्व मंत्री आलोक मेहता को धमकी देने वाले दोनों ब्राह्मण समाज से हैं। आपको क्या लगता है आप किसी को गाली दे के धमका के बच जाइएगा? अरे सर, इस देश में लीगल सिस्टम है, कानून है, जज है। हम लोग को आज भी इस देश की जुडिशियरी पर भरोसा है और सबसे बड़ी बात है संविधान पर भरोसा है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि भाईचारा रखिए, देश के नागरिक बनिए, जाति और धर्म से उठकर सिर्फ भारतीय बनिए और जिसकी जितनी हिस्सेदारी है उसको दीजिए।
तो मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सोशल मीडिया पर सब लोग को समझना पड़ेगा, सब लोग को बातचीत करनी पड़ेगी। और ये गाली गलौज, सोचिए, मुझे तो एक चीज कॉमन लगता है, ये जितने मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी हैं, इनका एक खास पहचान है गाली गलौज। सोचिए क्या ये लोग अपने घर में भी इसी तरह की बात करते होंगे? ताज्जुब है। हाँ, मैं देख रहा हूं इसलिए कह रहा हूं।
अभी भी जो है लोग बात कमेंट कर रहे हैं।
हाँ,
और
आप सोचिए, इस देश में भारत का संविधान कहता है कि आप अपने आस्था का, धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, उससे किसी को नुकसान ना हो, किसी को मानने के लिए मजबूर नहीं कर सकते हैं। तो ये तस्वीरें हैं। और अंजुल, कैसे कहेंगे तथागत लाइव जो है आपका, तो कैसा चल रहा है और आगे क्या है स्ट्रेटजी आपकी, क्योंकि आपके ब्लॉग को सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है।
shambhu भाई, जब मैंने ये स्टार्ट किया था ना तो मुझे पता नहीं था, मैंने एक कमरे से स्टार्ट किया था और बाबा साहब की फ़ोटो लगी होती थी उनको दिखाता था, बुद्ध की फ़ोटो लगी होती उनको दिखाता था, कुछ किताबों में बाबा साहब के बारे में पढ़कर बता देता था। और वो जो सफ़र था ना वो अब आगे बढ़ने लग गया है और बढ़ते बढ़ते इतना पहुंच गया है कि मैं अभी रिसेंटली यहाँ पर मुंबई गया था, वहाँ बाबा साहब के जो ग्रैंडसन हैं उनसे मिलकर आया हूँ और उनके साथ ब्लॉग शूट करके आया हूँ।
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने मुझे ये बोला कि हम भी आपके कुछ वीडियोस देखते हैं।
हम्म।
और वहाँ जब मैं बैठा हुआ था तो वहाँ भी आपकी तारीफ हो रही थी।
नहीं, ठीक है।
<laughs> वहाँ <clears throat> मतलब वहाँ पर जब आपकी तारीफ सुनी ना, मतलब आप वहाँ नहीं हो और आपकी तारीफ हो रही है, वो भी ऐसे व्यक्ति के थ्रू, तो वो एक ना मैं बहुत बहुत इम्प्रेस हुआ उस चीज़ से कि यार बाबा साहब के पोते हम क्यों कट रहे हैं।
लोगों को लगता है कि आप YouTube पर बोल रहे हैं, कौन सुन रहा है, पूरी दुनिया आपको सुन रहा होता है।
देख रही होती है और जान रही होती है, और हमको वो चीज़ है ना लोगों तक पहुंचाने में जो खुशी मिलती है ना वो भी एक अलग एहसास है।
अच्छा, एक थ्रीट वाला जो मसला है, हमारे लोग मैक्सिमम डर जाते हैं, धमकियां मिली डर गए, चुप हो गए। आपके बहुत शुरुआत में इन सब चीजों से सामना हुआ?
ये आम बात है, मतलब कमेंट आना तो एक बहुत ही आम बात है। लोग बाग ऊटपटांग बकते भी हैं और बकने से क्या क्या फर्क।
नहीं, कमेंट करे, फोन करके भी धमकियां देते हैं।
हाँ, फोन लगाते हैं, कई बार फोन लगा के बोलते हैं भैया कि ये इस बार आओगे तो देख लेंगे तुमको, वहां पहुंचोगे तो हम देख लेंगे, अब यहाँ लखनऊ आना <laughs> और लाइक सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
तो आप हमें YouTube पर रोज देख सकते हैं, ऐसे देखने की जरूरत नहीं है। हाँ,
तो वो आम बात है। मैं जब इस YouTube पर आया था ना तो मैं ये सोचकर आया था कि भैया आके देख लेना। और मैंने एक चीज देखी है, जो लोग कमेंट करते हैं ना, कई बार ऐसा हुआ है कि कमेंट करने वाले के सामने जाकर मैं खड़ा हो गया हूँ और उसकी बोलती बंद हो गई है, उसके मुंह से ना आवाज ही निकली। तो कमेंट करने में क्या है,
तो आप तो असली बुद्धिस्ट हैं। वो बुद्ध तो अंगुलीमाल के सामने जाके खड़े हो गए थे।
हाँ, मैं सच बता रहा हूँ, मैं जब वहां पे गया उनके सामने खड़े होकर मैंने बोला हाँ भाई बताओ क्या बोल रहे थे आप। चुप। कोई कमेंट करना बहुत आसान होता है, कोई कुछ भी टाइप कर देता है, और इसको हमें दिल पे नहीं लेना चाहिए। हम अपना जो कर रहे हैं हमें करते रहना चाहिए, और जो करने से हमें खुशी मिल रही है, जो सही है, ऑब्वियस सी बात है, संवैधानिक है, साइंटिफिक है, अगर हमें वो चीज।
या जो सही है, संवैधानिक है। एप्रिसिएशन किस तरह से लोग किस तरह से एप्रिसिएट करते हैं, इस क्या कहते हैं लोग?
मैं shambhu भाई लास्ट टाइम मुंबई गया था, उसके बाद फिर से मुंबई गया, और जब वहां पर लोगों से मिला ना तो वो लोग देखकर खुश होते हैं, मतलब वो बोलते हैं कि आपके व्लॉग्स देखे थे। मतलब बाबा साहब का जो घर है राजगृह, वहां पर एक उमेश जी हैं जो पूरा ये सब देखते हैं। जब मैं उनसे 2.5 साल बाद मिला ना तो उनकी चेहरे की खुशी देखने लायक थी। वो बस वो गले मिल लिए, वो बोलते भाई साहब मजा आ गया आपके ब्लॉग देखकर। मतलब वो खुद वहां रहते हैं, वहीं अपना ही ब्लॉग देखकर वो खुश हो रहे हैं। और अभी तक मेरे को ये लगता है कि है ना, जो महाराष्ट्र के पीपल हैं वो सब मराठी में ब्लॉग शूट कर रहे हैं, और वहां पर बहुत वो लोग है ना एनर्जेटिक हैं, बहुत नॉलेज है उनके पास। वो लोग इतना ज्यादा पढ़ लिख कर हार्वर्ड पहुंच गए हैं। सूरज इंगड़े हार्वर्ड में पढ़ रहे हैं, ऑक्सफोर्ड में पढ़ रहे हैं, लेकिन अभी भी है ना नॉर्थ हमारे
आपके इंदौर की एक BAHUJAN बेटी है, आप नाम सुना है, रोहिणी घाबरी, उनको 1 करोड़ का स्कॉलरशिप मिला और स्विट्जरलैंड में पढ़ाई कर रही है, आपको पता नहीं?
नहीं पता मुझे।
ट्विटर पर उनको फॉलो कीजिए।
मैं करता हूँ उनको फॉलो, और अभी मैं इंदौर जा रहा हूँ और हो सकता है मैं उनसे मुलाकात भी करूँ।
उनके पेरेंट्स स्वीपर हैं और 1 करोड़ की स्कॉलरशिप है। मैं आपको दिखाता हूँ, रोहिणी घाबरी है और हार्ड कोर अम्बेडकराइट हैं, शानदार बोलती हैं।
मैंने
मैं आपको ट्विटर पर दिखाता हूँ।
कराटे एक चैंपियन है सुप्रिया जाटा, वो भोपाल की हैं। मैंने बहुत बार कोशिश की कांटेक्ट करने की, बट वो लोग इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है सोशल मीडिया पे।
ये देखिए, ये है Rohini Ghabri, PhD scholar, Switzerland and ambitious social activist, educationist, daughter of the great Indian soil, decency is my jewel, Ambedkarite. ये देखिए, हाँ
ये जो वर्ड लिखा है ना अम्बेडकराइट, ये बस इतना ही काफी है इनको कि इनका।
ये है। और इनको लग देखिए, ये दावोस में भी अभी थी स्विट्जरलैंड में, और ये हैं, और NATIONAL DASTAK ने इस पर वीडियो भी लगाया। और ये बोल रही है क्या, सुनिए।
About women empowerment and power. Hello everyone. As we are talking about women empowerment and powerful women, I'm the daughter of my mother is sewage worker in India, and I got 1 crore scholarship by Indian government to pursue my PhD. So right now I'm pursuing my PhD in Switzerland. So I just want to thank Indian government and just want to share my achievement. Thank you.
तो ये कह रही है कि मेरे माँ एक स्वीपर हैं और मुझे 1 करोड़ की स्कॉलरशिप मिली है। और अब मैं ये देखिए, ये हैं, ये अम्बेडकराइट हैं, आपके इंदौर से हैं, आपको नहीं पता था?
नहीं, मुझे सच में नहीं पता था। मैं अभी इंदौर जा रहा हूँ और बाकायदा इनसे मुलाकात करूंगा। और अभी स्विट्जरलैंड में
नहीं, ये तो स्विट्जरलैंड में है। हाँ, इनके घर वालों से मिल सकते हैं आप।
ये तमाम BAHUJAN नेताओं को फॉलो करती हैं और मुझे उम्मीद है कि NATIONAL DASTAK जरूर देखती होंगी।
नहीं, ये एक बड़ी बात है कि उन्होंने वहाँ पे अम्बेडकराइट लिख रखा है, नेताओं को फॉलो करती हैं, उनको उनके रीट्वीट भी कर रही हैं, देखा मैंने। तो ये एक बड़ी बात है क्योंकि लोग अपनी आइडेंटिटी छुपा के रहते हैं।
ये देखिए, माँ अहिल्या की पावन नगरी में आपका स्वागत है। देश का सबसे स्वच्छ शहर जिसमें बड़ा योगदान है मेरी वाल्मीकि समाज के लोगों का।
अरे वाह,
अच्छा, वाल्मीकि समाज से हैं ये। बिना छुट्टी के दिन रात उनसे सफाई कराई, जिसकी तारीफ आज पूरे देश में हो रहा है। दुख इस बात का है कि इसके बदले उन्हें उचित वेतन नहीं दिया जाता है। तो सोशली काफी अवेयर हैं।
क्या बात, ये आवाज भी उठा रही है, ये बहुत अच्छी बात है ये।
हाँ, तो खैर, तो अंजुल आगे क्या प्लानिंग है, क्या कहेंगे जो BAHUJAN समाज के लोग हैं उसको इस प्रोफेशन में भी आना चाहिए? पूरा फील्ड खुला हुआ है, SC ST OBC के लोग पत्रकार बन सकते हैं, ब्लॉग बना सकते हैं, अपने जो भी उनके अंदर हुनर है, जो क्रिएटिविटी है, उसको दिखा सकते हैं।
मैं बस ये बोलना चाहता हूँ कि बाबा साहब ने बोला था बी एजुकेटेड, तो जो शिक्षित बनो ना, ये बात है ना अभी भी हमारे लोगों ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया है। अगर वो आप कर लेते हो ना तो आपके पास इतने सारी राहें हैं, जैसे आपने इनका नाम बताया, ऐसे बहुत सारे लोग हैं और ऐसे बहुत सारे तरीके हैं कि आप हार्वर्ड तक पढ़ सकते हो।
प्रिया सिंह को मुझे इन्विटेशन आया, प्रिया सिंह को कार गिफ्ट किया जा रहा है, लोग समाज दे रहा है अपनी तरफ से कार, और बढ़िया 25-30 लाख रुपए की कार। तो लगता है कि जितना हम लोगों ने कम काम किया है उससे ज्यादा तो समाज अप्रिसिएट करता है।
बिल्कुल बिल्कुल करता है। जब आप उस लेवल पर पहुंचने के बाद भी है ना बाबा साहब का नाम लेते हो ना, तो लोगों को लगता है कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट सामने वाले ने किया है और वो उसके बाद भी बाबा साहब को नहीं भूला है।
अच्छा, आपने MBA किया है,
हाँ,
नौकरी भी की सरकारी,
नहीं सरकारी नहीं, प्राइवेट जॉब करता था
प्राइवेट जॉब करते थे, उसके बाद फिर आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं।
मैं। एक्चुअली अपने ड्रीम्स को ही फॉलो कर रहा था शुरुआत से ही। मैं 3D animations के ऊपर वर्क करता था, मैं जो है BHEL के लिए 3D animation movies बनाता था, डॉक्यूमेंट्री शूट करता था, गूगल अर्थ 3D के साथ काम करता था, उसके लिए पेपर में कई बार नाम भी आया 2010 में। लेकिन उसके बाद मैंने ये सोचा कि ये जो सारी टेक्नोलॉजी मैं सीख रहा हूँ ना, इसको मैं बाबा साहब के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ।
तो आपको नहीं लगता आपको एक इंस्टीट्यूट शुरू करना चाहिए अंजुल को, जहां बाकी लोगों को पढ़ाया जाए?
एक्चुअली इंस्टीट्यूट तो बहुत सारे हैं, तरीका बताना जरूरी है। आजकल जो है, जो हम 2010 में सीखते थे ना, 2006 में, कि एनिमेशन कैसे किया जाता है, वो आजकल बहुत इजी हो गया है। आप मोबाइल पर एक क्लिक करके वो सारी चीजें बना सकते हो। लाइफ जो है ना बहुत फास्ट हो गई है। और अब जाकर आप जो है ना, ये आजकल नया तरीका है, आप जो भी करते हो ना उसे एक्सप्रेस करने का जो तरीका है, रील्स बनाने का, शॉर्ट बनाने का, टिकटॉक बनाने का, इससे आप अपने अंदर की जो क्वालिटी है ना वो लोगों के सामने दिखा सकते हो, और वो बहुत ईजी हो गया है आजकल। तो वो बेटर है कि अगर आप इस तरह के कुछ वीडियोस बनाकर अपलोड करते हैं, जैसे जो मैम के बारे में आपने बताया कि मतलब उनके पास वो, उनको 1 करोड़ की स्कॉलरशिप मिली, उसके बाद भी वो अपने कम्युनिटी वालों की बातें इतनी मुखर होकर रख रही हैं, वो बहुत बड़ी बात है।
तो रील्स मोनेटाइज हो गए हैं क्या
हाँ, रील्स फरवरी से मोनेटाइज हो जाएंगी।
फरवरी से? और फेसबुक का रील्स मोनेटाइज है?
हाँ, फेसबुक नहीं, शॉर्ट्स, यूट्यूब शॉर्ट्स जो है वो फरवरी से मोनेटाइज हो गए हैं।
मोनेटाइज है।
सबके पास नोटिफिकेशन आ गया होगा, मेरे पास भी आ चुका है, मैंने भी कर दिया है। और मैं आजकल है ना, मैं रील्स पे बहुत फोकस कर रहा हूँ। जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, इनको रील्स पे फोकस करना चाहिए। जैसे आप न्यूज़ बना रहे हैं ना, आप 1 मिनट का न्यूज़ बनाइए, बहुत भयंकर वायरल हो रहा है। और मैंने देखा है कि जो महाराष्ट्र के लोग हैं, ये लोग मराठी में बनाते हैं और इनके जो रीच है बहुत अच्छी, और ये बाबा साहब के ऊपर बनाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर हमने देखा ये सब चीज़ें जो है ना बाबा साहब के ऊपर नहीं बनाई जाती हैं।
10% बहुजनों की भागीदारी हो गई है डिजिटल मीडिया में, और वो इसलिए हुआ क्योंकि यूट्यूब फेसबुक विदेशियों का है। उसके बाद भी नकेल कसने की कोशिश है, कानून भी भारत सरकार ला रही है अभी सोशल मीडिया पर, उनकी कोशिश है कि नकेल कसा जाए कि जो भी PIB जो होता है, प्रेस ब्यूरो ऑफ इंडिया, वो अगर कह देगा कि ये फेक न्यूज है तो फेक न्यूज है, लेकिन ब्लॉग उससे अलग है, इतर है। तो नया क्या आप प्रोग्राम कर रहे हैं? सुना वैलेंटाइन डे पर कुछ बड़ा खुलासा करने वाले हैं।
हाँ, वो अभी थोड़ा गुप्त प्लान है और कुछ ऐसा करने वाले हैं हम लोग। बता दूं क्या, मतलब सिर्फ
हाँ हाँ बताइए।
कॉन्सेप्ट ये पहली बार NATIONAL DASTAK में बता रहा हूं मैं। हम लोग है ना बाबा साहब के साथ वैलेंटाइन डे मनाने वाले हैं, और ये एक बहुत ही ज़्यादा अनोखा कॉन्सेप्ट है जो आने वाले टाइम पे आपको देखने को मिलेगा और ये पूरे वर्ल्ड में धमाका होने वाला है, आप ये समझ लीजिए।
और 26 जनवरी पर क्या कहेंगे? 26 जनवरी पर सब आपके यहाँ तो आप टी शर्ट्स भी, अम्बेडकराइट टी शर्ट्स, तथागत बुद्ध की किताबें, हाँ, और कॉन्स्टिट्यूशन की कॉपियां भी आप लोग ऑनलाइन आपसे मंगवा सकते हैं,
हाँ, हम पहन के घूमते हैं। हाँ, आप चाहें तो बाबा साहब से जुड़े हुई कोई भी बुक, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, tathagat.live पर जाइए, खरीद सकते हैं। बाबा साहब से जुड़े हुए जो ऐसे एंटिक टी शर्ट्स हैं, जो उस टाइप की चीज़ें हैं, वो सब आपको tathagat.live पे मिलेगी। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं जो मेरी जर्नी है, मुंबई गया हूँ, वहाँ पर जो भी अनोखा मिलता है ना, मैं वो सब वहाँ से बटोर लाता हूँ, अपनी वेबसाइट पर रखता हूँ, ताकि पूरी दुनिया में जो भी बाबा साहब के फॉलोअर हैं, बुद्ध के फॉलोअर हैं, उन तक वो पहुँचा सकूँ। मैं बहुत जल्दी एक और काम करने वाला हूँ। बाबा साहब का एक आखिरी पेपर था जो अभी भी चलता है, प्रबुद्ध भारत, उसको मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हमारी वेबसाइट पे लेके आया जाए और फिर उसे जो भी खरीदना चाहता है ऑनलाइन ले सके।
ऑनलाइन डिस्क्रिप्शन ले, मेंबरशिप ले लें।
हाँ, ऑनलाइन वो हमारे वेबसाइट से वो पेपर जो आज भी बाबा साहब के उसी प्रिंटिंग प्रेस में छपता है।
तो आप कब से मतलब अम्बेडकराइट कब हुए? बचपन से थे, फैमिली की वजह से हुए या पढ़ाई लिखाई होने के बाद?
मेरे दादाजी है ना, एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे और उन्होंने अपनी एरिया का, चंबल जो डाकू वाला इलाका कहा जाता है, उस समय 1977 में पहला बुद्ध विहार बनाया था, जहाँ बुद्ध की स्टैचू और बाबा साहब की स्टैचू थी।
अच्छा, आपके दादा थे,
हाँ, मेरे दादाजी थे, वो बुद्धिस्ट मॉन्क बने थे।
मॉन्क थे वो, बुद्धिस्ट मॉन्क थे, और आपके फादर IAS थे,
हाँ, मतलब IAS category में ही थे।
रिटायर हो गए।
और वो मेरे दादाजी चौथी क्लास तक पढ़े थे और मेरे पिताजी को उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाया और मेरे पिताजी ने मुझे जितना हो सका उतना पढ़ाया और मैं वापस बाबा साहब की खोज में ही निकल गया।
मतलब उन्होंने पढ़ाई पर बहुत जोर दिया आपके दादा ने। हम्म हम्म।
मतलब बाबा साहब ने बोला दादाजी को शिक्षित बनो, और वो जो चीज़ें वापस आके हम शिक्षित बन चुके हैं और वापस बाबा साहब की खोज पे निकल गए। तो ये सिर्फ बाबा साहब के कारण हो पाया।
तो मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर आप कर्मकांड से दूर होंगे, अगर आप बुद्ध के बताए रास्तों पर चलेंगे, अगर आप बाबा साहब को फॉलो करेंगे, तो एक बात की मैं गारंटी देता हूं कि आपको अमीर होने से, मजबूत होने से कोई नहीं रोक सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि अम्बेडकरिज्म का मतलब है शानदार जीवन, शानदार जिंदगी, एथिक्स के साथ, नैतिकता के साथ, मूल्यों के साथ, है?
बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप बाबा साहब को फॉलो करते हो ना तो आप अमीर हो जाओगे,
प्लस आप कॉन्फिडेंट भी रहेंगे।
आपको नॉलेज मिलेगा, आप साइंटिफिक बातें करोगे, फालतू बातें नहीं करोगे, नाम गैस नहीं करोगे किसी का, भतीजी का क्या नाम।
<laughs> मध्य प्रदेश में थोड़ा प्रॉब्लम ज्यादा है।
<laughs> मध्य प्रदेश में जातिवाद बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। मतलब आप सोचिए, जब मेरे दादाजी ने 1977 में बुद्ध विहार बनाया तो उनको बहुत तकलीफें हुई थी और उस समय वहाँ भदंत आनंद कौशल्यान जी को ही बुलाया गया था उसी बुद्ध विहार में, और वहाँ इस तरह के प्रोग्राम करवाते थे। तो मुझे पता है, मैं बचपन से देखता आ रहा हूँ कि किस तरह से वहाँ जातिवाद है, और जहाँ जातिवाद ज़्यादा होता है वहीं बुद्ध विहार और हमारे जैसे लोग भी बहुत ज़्यादा तादाद में, जिनको जितना दबाया जाता है जिनको वो उतना उठते हैं वहाँ पर।
तो आपने कभी अपना लोकेशन बताया लोगों को कि आप कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं खुल के रहता हूँ, मैं बिल्कुल खुल के रहता हूँ। मेरे ब्लॉग सब कुछ है, मुझे डर नहीं लगता।
देश जान आपको ब्लॉग पर है कि आप कहाँ के हैं?
मैं तो बोलता हूँ भाई मैं तो आया हूँ ये सोच के ही आया था कि अगर कोई मार भी जाए कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं, मार के रहे। तो ग्वालियर के हैं अंजुल, और आप भी चाहते हैं इनसे कुछ टेक्निकल सपोर्ट लेना तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। तथागत लाइव पर जाइए, इनके मैसेज कर सकते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और ये एक बड़ा बड़ा फील्ड है, न्यू क्वालिटी ऑफ जॉब है, लोगों को आना चाहिए, ब्लॉग्स हो, शॉर्ट्स हो, अपनी बातें रखनी,
अभी अगर आप लोग नहीं आए ना तो आप लोग मिस कर जाओगे, क्योंकि जब ब्लॉगिंग, जो नॉर्मल ब्लॉगिंग भी इंडिया में आई थी वो 2012-15 के आसपास आई थी, और उस समय भी उनके हाल जो इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन आज वो टॉप लेवल पर पहुंच चुके हैं। बाबा साहब की जो ब्लॉगिंग सिस्टम है, या बाबा साहब के कंटेंट क्रिएटर हैं, या न्यूज़ है, या bahujanmedia है, ये आप नहीं,
जो भी आप करते हो, नाच करते हो, डांस करते हो, गाना लिखते हो, कुछ भी हो, तो आप यूट्यूब को एक बड़ा बैटल फील्ड बना सकते हैं।
ये आप है ना महाराष्ट्र साइड जाओ, वहां पर कभी है ना मराठी वाला सिस्टम देखना और उनके वीडियोस और उनके व्यूज देखना, वो जो है ना वो इंडिया मतलब ये नॉर्थ साइड भी आने वाला है, जो हिंदी भाषा वाले लोग हैं अब इनका भी ग्रो होने वाला है, क्योंकि ये धीरे धीरे बाबा साहब को जितना समझ रहे हैं इनकी ग्रोथ देखने को मुझे नजर आ रही है। और जो हम वैलेंटाइन डे विद बाबा साहब मनाने वाले हैं ना, वो वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे लोग कितने एक्सट्रीम तरीके से डेवलप हो रहे हैं। और उन मतलब आप लोग कंटेंट बनाना स्टार्ट कर दो, वरना आप सोचोगे कि यार हम लोग कभी उनके लेवल तक नहीं पहुंच पाएंगे। shambhu भाई का चैनल सबसे बड़ा है, लगभग 60-70 लाख सब्सक्राइबर हैं। अब अगर कोई सोचेगा 60-70 लाख पहुंचना है तो मुझे तो नहीं लगता कि इतना आसान काम है। लेकिन जब आपने शुरुआत की थी, आपने कहाँ से की थी? 200-300 सब्सक्राइबर से। आपने कभी सोचा था आप यहाँ तक आओगे?
तो एक मैं कह रहा हूँ करियर के लिहाज से भी आप लीजिए और न्यूज कंटेंट ला सकते हैं, ब्लॉग्स बना सकते हैं, आपके जो भी शौक हैं उसको आप दुनिया को बताइए, दिखाइए। और ये बहुत ज़रूरी भी है, आपकी पर्सनल लाइफ में भी बेहतरी होगी। तो डिजिटल मीडिया पर सिर्फ आप कंज्यूमर मत बनिए, उपभोक्ता मत बनिए, आप दुकानदार भी बनिए, हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, आप देख रहे हो, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, लेकिन अगर आप कुछ अच्छा बना रहे हो तो आप अपना टाइम भी आप बचा रहे हो और दूसरे को कुछ अच्छा सिखा रहे हो।
देखिए भी और बनाइए भी।
मतलब सिंपल, वो ऐसा शॉर्ट मत देखो, कुछ ऐसा देखो जिससे आपको कुछ मिले भी।
तो आज अंजुल के साथ ये बातचीत थी, कैसी लगी आप लोग को अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं जो लोग गाली गलौज करते हैं उनको माफ कर दीजिए।
<laughs> नहीं, मैं तो सुनता ही नहीं।
बुद्ध ने कहा है कि अगर आप किसी से नफरत करते हैं, आप किसी से घृणा करते हैं, तो आप खुद को जला रहे होते हैं।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> शुक्रिया। NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।